Hello everyone, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह का वक्त है करीब सात बजे का और यहाँ पास मैं बनाने लगी हूँ खा मतलब ब्रेकफास्ट। और साथ ही साथ भैया और जीजी मतलब जो जेठानी हमारी जेठ जेठ जेठानी है वो जा रहे हैं घर, तो उनके लिए ना रास्ते के लिए यहाँ पास मैं खाना भी बना रही थी। तो पहले मतलब थोड़ा सा हम लेट निकलना था, फिर मतलब पता नहीं क्या कि मतलब ट्रेन का साथ कुछ था। फिर इसके बाद जल्दी जल्दी पहले नौ बजे के आसपास निकलना था कि निकलेंगे, फिर यह है कि ट्रेन मतलब आ गई है। पहले तो बहुत लेट थी, फिर टाइम पे हो गई होगी रात की मतलब रात की ट्रेन कवर कर गई होगी। तो इसीलिए इन लोगों को साढ़े सात बजे ना निकलना ही था घर से। तो यहाँ पास मैं फटाफट से ना खाना पैक कर रही थी जल्दी जल्दी से, क्योंकि पहले था कि ब्रेकफास्ट कर लेंगे, आराम से घर से निकलेंगे, तो टेंशन नहीं है मतलब ब्रेकफास्ट आप पैक करके देने के लिए। और चलिए जल्दी जल्दी से जैसे भी बन पाया ना वैसे मैं फटाफट से ना पैक कर दी हूँ। और सब्ज़ी जो हमने ब्रेकफास्ट के लिए बनाई थी वही सब्ज़ी हमने यहाँ पास ना पैक कर देना है। तो जल्दी जल्दी वाला काम हो गया ना, नहीं तो आराम से होता है तो थोड़ा सा ब्रेकफास्ट मतलब कुछ और बना कर देना था, मगर जो हमने सब्ज़ी बनाई थी ब्रेकफास्ट के लिए उसी को फिर उसका मतलब ग्रेवी वाली थी उसको पूरा सुखा कर देना पड़ा। तो चलिए कुछ ना कुछ दिए मतलब खाली, ऐसा नहीं है कि बहुत टाइम लगेगा, आराम से टाइम से पहुंच जाएंगे। तो चलिए इसके बाद अचार सचार सारे जो भी जो थोड़ा बहुत दे दी हूँ। अब अभी समेटती हूँ, जैसे किचन भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा फैल गया ना, जल्दी जल्दी में वैसे भी किचन फैल ही जाता है। तो अब फटाफट से ना सारी चीज़ों को मैं समेट लेती हूँ। और फ़िलहाल ये अभी जाएंगे छोड़ने के लिए, इसके बाद जो ब्रेकफास्ट आने के बाद ही करेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि जाने की ना तैयारी हो गई है, पानी शानी सब दे दिया है पैक करके। और जो जो चीज़ घर से चली जाए ना वो चीज़ पक्का लेके जाना चाहिए, ये नहीं कि चलो बाद में बाहर ख़रीद लेंगे, मगर पानी जो भी जितना चीज़ चला जाए। तो चलिए बैग सैग उनका पैक हो गया। बैग सैग में उन्होंने कैंटीन वैंटीन का सामान लेके आए थे, कपड़े वपड़े ज़्यादा नहीं थे, तो उनको ना कैंटीन का सामान लेना था। तो घर के लिए भी आवश्यकता होती है पूरी, जितनी भी घर का सामान होता है वो चाहिए था। तो कैंटीन जब आते हैं तो कैंटीन से ना सामान अपना लेके जाते हैं, तो वो सही रहता है। तो चलिए यहाँ पास बैग फटाफट से निकालते हैं और पैर वैर छू लिया है हमने। और साथ में एक इसमें मैंने खाना दे दिया है पैक करके, खाना साना कि मतलब अलग से बैग से निकालना नहीं पड़ेगा, बस खाना पीना अलग ही रहेगा। साथ में ये एक बोरी में भी पैक कर दिया गया है सामान, जो बड़ा बड़ा सामान है तो जो डिब्बे में पैक था ना तो उसी में वो रख के अच्छे से बना दिया गया। तो चलिए दो तीन दिन रहे, अच्छा लगा, जो कोई आता है तो चार दिन रहता है तो अच्छा भी लगता है। तो चलिए यहाँ पास ही जाएंगे छोड़ने के लिए।
Hello everyone, good morning. तो welcome back to my channel. तो चलिए अभी सुबह का वक्त हो चुका है, सात बज के पचास मिनट हो चुके हैं। और जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा कि घर से जो भैया लोग आए तो चले गए हैं। फ़िलहाल उनकी ट्रेन शायद साढ़े आठ बजे के आसपास की है। और नाश्ता पानी बनाकर दे दिया जल्दी जल्दी से। पहले तो उन लोगों ने बोला कि नौ बजे के आसपास ट्रेन आएगी तो साढ़े आठ बजे मतलब ब्रेकफास्ट करके निकलेंगे, पर फिर पता चला कि ट्रेन मतलब पहले लेट थी साढ़े तीन घंटे के आसपास, फिर सही टाइम में आ गई है। और थोड़ी बहुत जो लेट हो गई तो होगी फिर जल्दी जल्दी से पूड़ियाँ तली, जो सब्ज़ी मैंने बनाई थी ब्रेकफास्ट के लिए ग्रेवी वाली, उसको मैंने सूखी किया। और कैसे मसा करके थोड़ा बहुत मतलब रास्ते के लिए ब्रेकफास्ट दे दिया है। तो चलिए वो लोग आए थे दवाई करवाने के लिए, मेडिकल के लिए, तो दो चार दिन रुक गए हैं, बस चले गए। मैं फटाफट से चाय थोड़ा सा पीती हूँ, एक कप मैंने बना के रखा था पर ठंडी हो गई है, उसी को गर्म करूँगी। फिर इसके बाद ये किचन, और दो दिन दो तीन दिन से ना कपड़े बिल्कुल भी नहीं धुले हैं, वैसे के वैसे कपड़े पड़े हुए हैं। एक टोकरी हो गए, वॉशरूम में कपड़े बहुत ज़्यादा हो गए हैं। और ये बेडशीट निकालना है, सोफे की बेडशीट निकालना है। तो चलिए जल्दी जल्दी से पहले ये वाला काम कंप्लीट करना है, तो पहले चाय साय पीते हैं, फिर ब्रेकफास्ट तो बन ही गया है, गरम गरम जब ये खाएंगे तो रोटियां बना दूंगी, अभी तो गए हैं छोड़ने के लिए। और बस चलिए शुरुआत करते हैं routine अपना। और अच्छा लगा, कोई आता है तो अच्छा लगता है ना, आ, फिर घर भर जाता है। फिर आपको सबको जाना है तो कुछ जहाँ रहता है तो उनको जाना ही पड़ता है। तो चलिए आप लोग बने रहिए ब्लॉग में, मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद।
और इसके बाद मैं लग गई हूँ cleaning में। सबसे पहले ना सोफ़े से स्टार्ट कर देती हूँ। तो जो इसमें बेडशीट डली है हो गई है काफ़ी गंदी, तो ये सारा हटा के मुझे साफ़ भी करना है, साथ ही साथ थोड़ा सा सोफ़े को हटा के क्लीन भी करना है कुछ, क्योंकि सोफ़े के नीचे ना दो तीन दिन से अच्छे से साफ़ नहीं हो पाया हटा के, तो धूल बहुत ज़्यादा हो गई थी। तो फटाफट से भले ही वाला काम करते हैं। और कपड़े भी लगाना, कपड़े हो गए थे बहुत ज़्यादा दो तीन दिन से, मतलब धुले हैं थोड़े बहुत हाथ से छोटे मोटे, जो बड़े कपड़े थे वो हमने ऐसे रखते गए थे कि मशीन फिर लगाएंगे। और बेडशीट हो गई अभी दो हो गई, फिर इसके बाद में बच्चों के रूम, बच्चों के रूम को सॉरी नहीं, अब बेडरूम की निकालना है, यही बेडशीट मुझे धुलना था। तो फटाफट से मशीन हमने पहले ही लगा दिया है कि जो डेली के कपड़े हैं पहले उनको लगा दूंगी, इसके बाद बेडशीट, बेडशीट के बाद दरी और मतलब जो नीचे डाल के रखती हूँ हॉल में, ये सारा मुझे आज क्लीन करना है। तो कपड़े धुलते भी रहेंगे, साथ ही साथ जो ये cleaning वाला काम है घर का ये भी चलता रहेगा। तो चलिए यहाँ पास मैं बेडशीट निकाल रही थी जो इसमें मुझे डालना है। तो बेडशीट हमने निकाला, इनके ना पिल्लो कवर नहीं मिल रहे थे, तो वही मैं ढूंढ रही थी कि सबसे ज़्यादा नीचे हो गए थे। तो सारी बेडशीट फिर मुझे निकालनी पड़ी, कुछ ज़्यादा नहीं, कुछ निकालनी पड़ी। तो चलिए यहाँ पास पिल्लो कवर भी मिल गए हैं, फटाफट से बेडशीट डालते हैं और फिर हॉल का मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है। इसके बाद बेडरूम में आ गई हूँ। मतलब बिस्तर पहले ही जो काम होता है ना, ये सारा बनाने का काम पहले रहता है। इसके बाद कपड़े लगे ही हैं तो मेरे ख्याल से एक राउंड के साथ धुल भी चुके हैं और इधर बिस्तर भी ठीक हो गया। तो सुबह सुबह वाला जो रूटीन होता है वो शुरू हो गया है। इसके बाद एक बार जैसे तय कपड़े धुल चुके हैं तो इनको निकाल लेती हूँ और अच्छे से निचोड़ के और करीब दो दो मिनट के लिए ड्रायर कर दूँगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पानी सूख जाएगा। इसके बाद देखिए जल्दी सूख जाएंगे और फिर जल्दी से कपड़े निकाल के भी लेके आएंगे। इसके बाद घर का मोस्टली काम ख़त्म हो गया था, सिर्फ रह गए थे किचन के बर्तन ब्रेकफास्ट के। इसके बाद झाड़ू पोछा जितना भी काम था ना पूरा कंप्लीट हो गया है। और जितना जब तक मैं हूँ जब तक मैं जो ये कपड़े हैं हमारे वो भी धुल गए।
जैसे बताया कि कपड़े ना थोड़े से ज़्यादा ही हो गए थे और बेडशीट हो गई, ओढ़ने वाले जो कंबल हैं पतले वाले वो भी हो गए, सोफे के बेडशीट हो गई, तो ये सारे ना छोटे मोटे कर कर के ना कपड़े हो ही गए थे। और तो चलिए कोई बात नहीं, क्योंकि आज धोने का रीज़न है कि फिर संडे को ना पानी नहीं चलता है, तो सीधे मंडे को पानी दो बजे के आसपास फिर चलेगा। तो शनिवार को ही अधिकांश ना कपड़े धुल लेते हैं कि पानी सेफ रहे इसलिए, और संडे को ज़्यादा कपड़े उपड़े ना धुलना पड़े, तो सैटरडे को धुल लेते हैं, फिर टंकी भर जाती है तो मतलब सही रहता है। इसके बाद मैं मिल रही हूँ आप लोगों से करीब दो बजे के आसपास का टाइम है ये। तो यहाँ पास मैंने रख दिया खाना बनने के लिए, तो दाल बन चुकी है, चावल मैंने रख दिया है और साथ ही साथ मुझे बनाना है gujiya, तो उसकी तैयारी चल रही है यहाँ पास। तो मैंने निकाल लिया है बेसन, सूजी, मैं खोवा। खोवा घर से ही आया था, जेठानी जब आई थी तो घर से ही लेके आई थी बना के, तो फ्रीजर में मैंने डाल दिया था, तो अच्छे से मतलब जम गया था, तो ख़राब नहीं हुआ है। अब यहाँ पास मैं फटाफट से ना बनाने की तैयारी करते हैं। तो मैदा मैंने निकाल लिया, यहाँ पास घी निकाल लिया थोड़ा सा मोमन डालने के लिए, रात में सूजी ये सारी चीज़ें इकट्ठा कर लेती हूँ। इसके बाद पहले लंच करेंगे, फिर लंच के बाद ये सारा चीज़ ना बनाना शुरू करेंगे। तैयारी मैं पहले से ही करके रख देती हूँ और देखती हूँ सूजी वूजी पहले भून के ना और रख दूँगी। सूजी को थोड़ा सा भुनना भी है, साथ में एक खोवा है, इतना ज़्यादा मतलब पत्थर हो गया था, आपको फ्रीजर में था तो एकदम से जम गया था। तो अभी मैं सोच रही थी थोड़ा सा गैस जला के हल्का सा दो तीन मिनट के लिए रख देती हूँ, थोड़ा सा टाइम के बाद फिर सॉफ्ट हो जाएगा। फिर ना खा, खाना पीना खाने के बाद, नहीं सॉरी खाना भी नहीं खाए हैं, इसके पहले मैंने ना आटा यहाँ पास लगा दिया, मतलब मैदा गूँथ के रख दिया, थोड़ा सा इसके ऊपर घी लगा देना है ताकि इसके पपड़ी पपड़ी सा ऊपर से जम जाता है, वो ना जमे, और ढक के रख दिया है। यहाँ पास थोड़े टाइम के लिए मैंने गैस ऑन कर दिया था।
और इस टाइम तक ना खाना पीना हम सबका हो चुका था, फिर मैंने बनाना शुरू कर दिया है। और यहाँ पास पहले सूजी, थोड़ा सा घी लिया, सूजी को अच्छे से भून लेना है और उसी खोबा में ऐड कर देना है जो खोबा हमने रखा था मतलब पिघलने के लिए। तो खोबा भी अच्छे से पिघल चुका था। इसके बाद इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ना घी, सॉरी, चीनी डाल देनी, जितना आपको टेस्ट मतलब अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए इसमें चीनी डालने के बाद अच्छे से सारा मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पास मैं बनाने के लिए बैठ गई हूँ। करीब चार बजे के आसपास का टाइम है। सारा मिक्स करने के बाद, आटा लगाने के बाद थोड़ा टाइम के लिए रेस्ट करी हूँ। बर्तन सर्तन किचन का पूरा निपटाने के बाद और यहाँ पास मैं बैठ गई थी बनाने के लिए, क्योंकि gujiya बनाने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। एक तो अकेले में और, और टाइम तो लगता ही है, एक एक बेलो, एक एक बनाओ और तो ज़्यादा टाइम लगता है। करीब मेरे को ना ढाई घंटे के आसपास का टाइम लग गया था बनाने में, फिर इसको फ्राई करने में। फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, तो अकेले में तो लग ही जाता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं gujiya. बच्चों बहुत दिन से बोल रहे थे कि आप gujiya कब बनाओगे, क्योंकि होली आ भी गई और आप अब ना बहुत ज़्यादा लेट कर दी हो बनाने में। नहीं तो अक्सर मैं ना दो तीन दिन पहले ही बना लेती हूँ। तो इस बार थोड़ा सा ना सब लोग थे तो टाइम भी नहीं मिलता था, क्योंकि खाना पीना आ, फिर वही शाम के रूटीन फिर शुरू हो जाता, तो इतना ज़्यादा वक्त नहीं मिल पाता था, तो इसीलिए मैंने ना और नहीं बना पाई थी। तो चलिए जल्दी जल्दी से यहाँ पास मैंने बना लिया है, तेल मैंने रख दिया, कुछ मैंने फ्राई भी कर लिया है। तो जल्दी से तेल को ना ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं जानती हूँ, मुझे जैसे समझ में आता है ना वैसे मैं फ्राई कर लेती हूँ और अच्छी भी रहती हैं कि तेल कितना गर्म हो, इतना गर्म हो कि जले ना, बस मतलब मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए। तो तेल गरम कर लिया, अलट पलट के इनको ना अच्छे से पका लिया है। बस बच्चों की डिमांड पूरी हो गई और जो त्योहारों में होली में स्पेशली gujiya होती है तो वो भी बन गई। तो चलिए यहाँ बस मैंने इनको तल के ना रख दिया है, बस अच्छे से ठंडी हो जाएंगी तब इनको मैं कंटेनर में ना फिल कर दूँगी, क्योंकि अभी फिल कर दूँगी ना फिर ख़राब हो जाएंगी, जब एकदम से ठंडी हो जाएंगी तब। इसके बाद मैं बनाने लगी हूँ डिनर। तो डिनर में आज के डिनर में है आलू पालक की सब्ज़ी। दाल तो आपको बनती है जैसे कि आप लोग देखते हैं हमेशा, तो दाल तो बनना ही बनना है। इसके बाद मैं फटाफट से ना आज आटा नहीं लगाई थी, नहीं तो अक्सर मैं सबसे पहले आटा लगाती हूँ। आज मैंने आज ना थक गई थी मैं, सही बताऊँ तो इस टाइम तक ना मुझे काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था कि मुझे लगता मैं छोड़ दूँ। और मयंक के यहाँ पास लगा हुआ था gujiya ले जाने में, पहले बोलता नहीं मुझे नहीं खाना, मैं gujiya वुजिया नहीं खाता। फिर धीरे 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 करके ना उसको अच्छी लगी तो फिर वो खाने लगा। तो चलिए एक साइड मैंने रख दिया दाल फ्राई करने के लिए, एक साइड फ़िलहाल ना सब्जी बनने ही वाली है। और फटाफट से आटा गूँथ लेती हूँ। और दाल जैसे कि मैंने रखी इंडक्शन में तब तक पकेगी जब तक दाल का ना तड़का पक जाएगा। तो यहाँ पास मैं जल्दी जल्दी लगी, जल्दी से ना खाना पीना खा ले, मैं फुर्सत हो जाऊँ। और बिल्कुल ही मन नहीं कर रहा, थक थक गई थी मतलब gujiya बनाते बनाते। तो साढ़े आठ बजे ना इन लोगों ने, सब लोगों ने खाना पीना खा लिया था।
साढ़े नौ बजे आराम से बर्तन सर्तन धो के ना फुर्सत हो गई थी। पहले लोगों को खाना दी, फिर मैं खाई, फिर बर्तन समेटी, तो ये सारा काम करते करते नाइन थर्टी में ना पूरा काम मेरा कंप्लीट हो गया था। तो चलिए जैसे जैसे बताया कि आटा भी नहीं लगाया था तो आटा भी मैंने फटाक से लगा लिया, ढक दिया है। तब तक मैं दाल साल फ्राई करते हैं, जब तक मैं तो चलिए इसके बाद खाना शाना, खाना पीना हो चुका है। फटाफट से अब कर लेते हैं किचन क्लीन। तो बर्तन सर्तन सारा समेट लिया, थोड़ा सा चावल बच गया था वो भी मैंने निकाल दिया है। गैस स्टोव साफ़ कर लेती हूँ डेली रूटीन की तरह, नाइट रूटीन जैसे हर घर में होता है, खाना पीना खाओ, बर्तन सर्तन धुलो, तो ये पूरा हो गया। और ये जो बेसन मैदा इस सॉरी सूजी और मैदा रह गया था, इनको भी निकाल के ना एक कंटेनर में फिल करके रख देती हूँ। बेसन मैदा ना थोड़ी सी ही बचा है तो, तो उसको ना एक डिब्बे में फिल करके ना रख दूँगी। ऐसे फिर हवा लगेगी तो फिर वो ख़राब भी हो जाता है। तो चलिए इसमें फिल करके मैंने रख दिया है। सूजी को ऐसे ही मैं पैकेट में ही रहने दी हूँ और उसमें एक रबड़ मैंने लगा दिया है। तो चलिए अब ये बारी आती है गुजियों की। काफ़ी टाइम हो गया इनको, करीब दो ढाई घंटे तीन घंटे हो गया होगा फ्राई किए हुए। तो इनको ना मैं अब अच्छे से एक कंटेनर में फिल कर देती हूँ। तो पहले उसको उस पर नीचे मैंने एक पेपर डाल दिया है, उसमें अब फटाफट से ना इसमें मैं डाल देती हूँ ताकि ख़राब भी नहीं होगी और इधर उधर फैली भी नहीं दिखेंगे। करीब मतलब अच्छे से एक कंटेनर में फिल हो जाएंगे तो सही रखने के लिए सही है और यहाँ वहाँ फैले रहने से भी सही है। और चलिए इस।